नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय bageshwar dham sarkar. दोस्तों, हमारे धर्म में ऐसे अनेक वृक्ष हैं जो कल्याणकारी एवं मंगलकारी कहे गए हैं और ये वृक्ष मनुष्यों के सभी प्रकार के कष्टों को दूर करती हैं, परेशानियों को दूर करती हैं और दूर करने में समर्थवान भी हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको तीन ऐसे पवित्र वृक्षों के बारे में बताएंगे जिसे आपको दीपावली के दिन शाम के समय में छू करके आना होता है और साथ में आपको एक कपूर और एक लौंग रखना होता है और वृक्ष के नीचे रखकर इसे जलाना भी होता है। और दोस्तों, आप इस वृक्ष को अपनी समस्या भी बोलेंगे और इसे छूते ही आपकी गरीबी मिट जाएंगी। और अगर आपके ऊपर बुरी नज़र लगी हो, किसी का हाय लगा हो, किसी की बद्दुआ लगी हो, आपके घर में किसी की बुरी नज़र लगी हो, आपके शनि दोष लगे हुए हों या आपके जीवन में किसी भी प्रकार का दोष लगा हो, तो दोस्तों इस वृक्ष को छूते ही आपके वे सभी दोष उस वृक्ष के द्वारा अवशोषित कर लिए जाएंगे और उस वृक्ष की कृपा से आपके जो भी दोष हैं, जो भी पाप हैं, वो नष्ट हो जाएंगे, जिससे आपके घर में बरकत होगी, पैसों की बढ़ोतरी होगी, आपके घर से दरिद्रता दूर हो जाएगी। और दोस्तों, साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि भोग स्वरूप उस वृक्ष को क्या भोग लगाना है। तो दोस्तों, यह वीडियो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को पूरा आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को उन वृक्षों के बारे में बता देता हूँ। नंबर एक, पारिजात का वृक्ष। दोस्तों, जो पारिजात का वृक्ष है उसे काफ़ी उत्तम वृक्ष कहा गया है और दोस्तों ये देवराज इंद्र के नंदन वन में स्थापित किया गया था। और पारिजात के वृक्ष को भगवान श्री कृष्ण ने मानव जात के कल्याण के लिए धरती लोक पर लाए थे और हर हिंदू भाई बहनों को इस कथा के बारे में ज़रूर पता होगा। सत्यभामा की कथा पढ़ेंगे तो आपको जानकारी मिल जाएगी। और दोस्तों, इस वृक्ष के नीचे ध्यान से सुनना, इस वृक्ष के नीचे आपको दीपावली के दिन जाना है और आपको यहाँ पर घी का दीपक जलाना है। और अगर आप घी का दीपक नहीं जला सकते हैं तो कोई बात नहीं, आप सरसों के तेल का या तिल के तेल का दीपक जला सकते हैं। और दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको एक लौंग रखना है और एक कपूर रखना है और वृक्ष के नीचे रखकर इसे जला देना है और अपनी मनोकामना बोलना है कि हे वृक्षराज, आप हमारी ये मनोकामना पूरी करें। और फिर इस वृक्ष को आपको छूना है और छूने के बाद इस पारिजात के वृक्ष को मक्खन का भोग लगाना है, क्योंकि पारिजात के वृक्ष पर स्वयं भगवान विष्णु जी और लक्ष्मी माता निवास करती हैं और भगवान श्री कृष्ण का इसे स्वरूप कहा गया है, क्योंकि उन्होंने ही मानव जात के कल्याण के लिए इस पारिजात के वृक्ष को नंदन वन से धरती पर लाए थे।
और दोस्तों, अगर आपके कुंडली में दोष लगा हुआ हो या किसी की हाय लगी हो, किसी की बुरी नज़र लगी हो या किसी की बद्दुआ लगी हो या फिर आपके किसी बुरे कर्म के कारण आपके जीवन में कष्ट आ रहा हो या शनि दोष लगा हुआ हो, तो इस वृक्ष को छूकर प्रार्थना करनी है कि इस वृक्ष के स्वरूप में विराजमान हे लक्ष्मी नारायण, हे कृष्ण भगवान, मेरी बद्दुआ को, मेरे दोषों को और मेरे ऊपर लगे हुए बुरे नज़र को और मेरे पाप कर्मों को आप दूर करें और साथ ही साथ मेरे शनि ग्रह को शांत करें और उसके लगे हुए दोष को दूर करके मुझे इन कष्टों से निकाल दो, ऐसा बोलना है। दोस्तों, इससे लक्ष्मी नारायण भगवान और कृष्ण भगवान आपके दोषों को दूर करके, आपकी बद्दुआओं को, आपके हाय को दूर करके, आपके कष्टों को दूर करके आपके शनि ग्रह को शांत कर देंगे, जिससे आपका जीवन खुशहालमय हो जाएगा और आपकी कुंडली के सभी दोष समाप्त हो जाएंगे, जिससे आपके घर में धन की वृद्धि होगी, माँ लक्ष्मी की आप पर कृपा होगी। लेकिन दोस्तों, अगर आपके आसपास पारिजात का वृक्ष नहीं हो तो चलिए दोस्तों मैं आपको दूसरा वृक्ष बता देता हूँ। दोस्तों, दूसरा वृक्ष है गुलर का वृक्ष। दोस्तों, गुलर के वृक्ष को मैं यहाँ पर इतना उत्तम क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों गुलर के वृक्ष को स्वयं भगवान नरसिंह देव का वरदान प्राप्त है और नरसिंह देव ने गुलर वृक्ष को वरदान दिया है कि हे वृक्षराज, मैं स्वयं और माता लक्ष्मी आपके इस गुलर वृक्ष पर निवास करेंगे। और गुलर के वृक्ष को भगवान नरसिंह ने बहुत सारा वरदान भी दिया है कि आप लोगों के कष्टों को भी हरेंगे। तो दोस्तों, आपको क्या करना है? दोस्तों, आपको दीपावली के दिन शाम के समय इस वृक्ष के पास जाना है और इसके नीचे घी का दीपक जलाना है। और दोस्तों, अगर आप घी का दीपक जलाने में समर्थ नहीं हैं तो आप सरसों का या फिर तिल के तेल का भी दीपक जला सकते हैं। और साथ में आपको एक कपूर और एक लौंग रख कर उसे भी जला देना है और फिर इसे छूकर प्रार्थना करना है कि हे गुलर, हे वृक्षराज, हम आपसे प्रार्थना लगाते हैं कि आपके वृक्ष पर स्वयं नरसिंह देव और माता लक्ष्मी विराजित हैं, इसलिए हम आपसे प्रार्थना लगा रहे हैं कि आप हमारी गरीबी और हमारी परेशानी एवं किसी का हमारे ऊपर हाय लगा हो, दोष लगा हुआ हो, बद्दुआ लगा हो या किसी की बुरी नज़र लगी हो या हमारे घर में किसी की बुरी नज़र लगी हो, दोष लगा हुआ हो, तो आप हमारे सारे दोषों को दूर कर दीजिए और अपने में समाहित कर लीजिए, खींच लीजिए। इस प्रकार आपको प्रार्थना करनी है और गुलर के वृक्ष को आपको बतासे का भोग लगाना है। और दोस्तों, इस प्रकार प्रार्थना करने से माता लक्ष्मी की और भगवान नरसिंह देव की आप पर कृपा हो जाएगी और आप पर लगे हुए सारे दोष दूर हो जाएंगे, आपके कष्ट दूर हो जाएंगे और आपके ऊपर माता लक्ष्मी की कृपा होने से आपके घर में धन धान्य की वृद्धि होगी। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको तीसरे वृक्ष के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों नंबर तीन पर है बेल का वृक्ष। दोस्तों हम आपको बता दें कि बेल के वृक्ष को पार्वती का स्वरूप माना गया है, क्योंकि इस वृक्ष की उत्पत्ति माँ पार्वती के पसीने से हुई है और यह स्कंद पुराण में बहुत ही स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है। और इसके पत्ते में शिव, डाली में पार्वती, जड़ में ब्रह्मा और तने में विष्णु जी स्वयं रहते हैं। और संध्या काल में ऐसा माना जाता है कि शिव मंदिर के समीप में जो बेल वृक्ष है तो इसके नीचे में जो भी व्यक्ति अगर दीपावली के दिन, वैसे संध्या काल में डेली जलाना चाहिए, लेकिन दीपावली के दिन संध्या काल में अगर आप घी का दीपक जला देते हैं तो इसे बहुत ही उत्तम कहा गया है। अगर आप घी का दीपक जलाते हैं तो आपको धन की, अच्छे गुणों की और परम शिव भक्ति की प्राप्ति होती है। और इस वृक्ष को छूने से पाप तत्काल नष्ट हो जाते हैं। जैसा भी आपके जीवन में पाप लगा हो दूर हो जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको बेल वृक्ष के नीचे एक घी का दीपक जला देना है। और कहा जाता है कि बेल वृक्ष माता पार्वती और शिव जी का स्वरूप है और इसके जड़ के मूल भाग में समस्त तीर्थ आकर निवास करते हैं। इसलिए सावन के महीने में कहा जाता है कि जो लोग अगर तीर्थ धाम नहीं जा सकते हैं, तीर्थों के दर्शन नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे व्यक्ति अगर एक महीने तक बेल वृक्ष के नीचे घी का दीपक जला लेते हैं तो संपूर्ण जितने भी तीर्थ होते हैं उसके घूमने के बराबर पुण्य फल की प्राप्ति हो जाती है। तो दोस्तों इसलिए हम आपको गुप्त रहस्य और उपाय बताते हैं, क्योंकि दोस्तों सभी लोगों को धन प्राप्ति की चाहत नहीं होती है। कई लोगों को पुण्य की भी ज़रूरत होती है, उन्हें भक्ति करने की और आध्यात्मिक उन्नति की चाहत होती है। तो दोस्तों आपको करना क्या है, आपको दीपावली के दिन इस वृक्ष को छूना है और माँ पार्वती और भगवान शिव से प्रार्थना करनी है कि हे माँ पार्वती, आप ही शक्ति हैं, आप ही लक्ष्मी हैं, आप ही संसार को चलाने वाली हैं। और इस प्रकार से प्रार्थना करते हुए इस वृक्ष को छूना है और कहना है कि हे माता, मेरी निर्धनता मिटाएं, मेरे जीवन में चल रही परेशानियों को दूर करें, मेरे कष्टों को दूर करें। इस प्रकार से प्रार्थना करनी है। और फिर इसके बाद एक कपूर और एक लौंग को जला देना है और फिर इस वृक्ष को भोग स्वरूप धतूरे के पत्ते और धतूरे के फल को समर्पित कर देना है और कहना है कि हे भगवान, आप इसे स्वीकार करें। और धतूरे के पत्ते, पुष्प और फल को बेल वृक्ष के जड़ के पास रख देना है। और एक प्रार्थना और ज़रूर करनी है कि हे प्रभु, हमारे ऊपर किसी का हाय लगा हुआ हो या किसी की बुरी नज़र लगी हो, दोष लगा हुआ हो, शनि दोष लगा हुआ हो या किसी भी प्रकार के नौ ग्रह हमें पीड़ित कर रहे हों, तो आप इसे शांत करके हमारे कष्टों को दूर कर देना, हमारे दोषों को दूर कर देना। इस प्रकार प्रार्थना करनी है। और दोस्तों, एक खास उपाय और है कि आपको मिश्रित युक्त दूध, यानी कि जो मिश्री होती है खड़ी वाली शक्कर टाइप की, उसे दूध में घोलकर बेल वृक्ष के जड़ में चढ़ाने वाला व्यक्ति कभी भी निर्धन नहीं होता है। उसके ऊपर भगवान शिव की, माँ पार्वती की और लक्ष्मी जी की कृपा हो जाती है और वह शीघ्र ही धनवान हो जाता है और उसके जीवन में खुशहाली आ जाती है, उसके घर में बरकत शुरू हो जाती है, वह धन धान्य से परिपूर्ण हो जाता है। तो दोस्तों, ये तीन वृक्ष थे जिनकी पूजा आप कर लेते हैं और इन उपायों को कर लेते हैं तो अगर आपके जीवन में कोई परेशानी चल रही हो, आपके जीवन में कोई दोष लगा हो, आपके जीवन में किसी का हाय लगा हो, बुरी नज़र लगा हो और आपके जीवन में गरीबी चल रही हो, निर्धनता चल रही हो, तो वो सभी दूर हो जाएंगे, वो सभी कष्ट मिट जाएंगे। क्योंकि इन वृक्षों में स्वयं भगवान निवास करते हैं और उनकी कृपा आप पर हो जाती है, जिससे वो आपके ऊपर लगे हुए सभी दोषों और कष्टों को अपने ऊपर ले लेते हैं और आपके दुखों कष्टों को दूर कर देते हैं। तो दोस्तों, इन उपायों को आप ज़रूर कीजिए। तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। So thank you so much. जय श्री राम, जय bageshwar dham sarkar.